Kinetic energy in rotational motion. तो kinetic Energy किसी भी मोशन के कारण होती है, और मान लो ये इस तरीके से ओमेगा से इस तरीके से रोटेट कर रही है, तो इसके जितने भी छोटे छोटे मास है ना, सबकी कुछ वेलोसिटी होगी इस तरीके से, आप सबकी वेलोसिटी इस तरीके से बना सकते हो। तो हर एक मास की छोटी छोटी वेलोसिटी है, सबके कारण कुछ Kinetic Energy हो जाएगी, टोटल Kinetic Energy उसको हम बोल सकते हैं। और इसको लिखने के दो तरीके होते हैं Kinetic Energy को लिखने के। तो देखो, Kinetic Energy को हम लिख सकते हैं, kinetic energy will be equal to half I omega square, अगर हमें एक्सिस ऑफ Rotation पता है तो, है ना। तो ये अगर हमें अबाउट एन एक्सिस, जैसे इस पर्टिकुलर केस में अगर मैं बात करूं तो मुझे एक्सिस ऑफ Rotation पता है, इसके अबाउट रोटेट कर रहा है, तो मैं इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता कर लूँगा। और अगर मुझे नहीं पता है, उस केस में Kinetic Energy को ही किस तरीके से लिखा जाता है, उसको हम लिखते हैं half m velocity of centre of mass, है ना, वी सी ओ एम का square plus half I C O M times omega का स्क्वायर। इसका मतलब क्या हुआ, देखो यहाँ से ये इस तरीके से ओमेगा से जा रही है, तो इसके कारण इसके सेंटर ऑफ मास की कुछ इस तरीके से वेलोसिटी होगी वी सेंटर ऑफ मास। तब मैं बोल दूंगा कि भाई मेरे पास एक मास एम था, वो इस तरफ जा रहा है, हाफ एम वी स्क्वायर, तो उसके कारण हमारे पास Kinetic Energy होनी ही है। पूरा का पूरा मास, अगर ये रॉड यहाँ से मान लो ऊपर हिंज नहीं होता, ये पूरी की पूरी ऐसे स्ट्रेट जा रही होती, ये वाली अब यहाँ पे आ जाएगी, फिर थोड़ी देर बाद यहाँ पे आ जाएगी, तो बेसिकली मेरे पास एम मास है जो पूरा का पूरा वी वेलोसिटी से जा रहा है, तो हाफ एम वी स्क्वायर तो होनी ही है, है ना, जहाँ पे वेलोसिटी सेंटर ऑफ मास की लेंगे। फिर हमने देखा ये इस तरीके से इसकी ओमेगा थी, तो इफेक्टिवली ओमेगा तो पूरी बॉडी की सेम ही होती है, तो यहाँ पे भी मैं ओमेगा बोल सकता हूँ। तो हम बोल देंगे सेंटर ऑफ मास के about half I omega square भी आप उसमें ऐड कर दो, जो कि हमारी रोटेशनल Kinetic Energy हो जाती है। तो जब भी कोई Kinetic Energy होगी, देखो Kinetic Energy तो टोटल है, देखने का नज़रिया अलग है, अगर आप हिंज के अबाउट देखते हो तो इस तरीके से बोलोगे, लेकिन अगर हमारे पास इस तरीके से इस फॉर्मेट में मैं लिख रहा हूँ, अभी इसके दोनों तरीके से लिख के देखेंगे, देखना दोनों का आंसर सेम आएगा। अब बहुत सारी बार एक बार सवाल पूछा जाता है कि बताओ एक रॉड है या कोई डिस्क है, उसका मोटेशन, मोशन हो रहा है, रोटेशन हो रहा है, ट्रांसलेशन हो रहा है, कौन सा वाला Kinetic Energy का रेशियो होगा जो कि रोटेशनल मोशन को रिप्रेजेंट करता है। तो इसमें देखो हम ये वाला जो पार्ट होता है इसको बोल देते हैं, ये क्या हो गया, ट्रांसलेशन से रिलेटेड है ना, वेलोसिटी से रिलेटेड है, तो इसको हम बोलते हैं ट्रांसलेशनल। और ये वाला जो पार्ट है हमारे पास, क्योंकि इसमें ओमेगा आ रहा है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ रहा है, तो इसको हम रोटेशनल पार्ट बोल देते हैं।
तो बहुत बार तो आपको इस तरीके के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे कि भाई हमारे पास एक रॉड है, उसका इस तरीके से मोशन हो रहा है, टोटल Kinetic Energy मान लो टेन जूल थी, तो बताओ कितना हमारे पास रोटेशनल Kinetic Energy होगी। तो यहाँ पर इनके बीच में कुछ स्पेसिफिक रेशियोज आ जाते हैं, जैसे ये फाइव है, ये भी फाइव है, वन रेशियो वन हो गया, या ये सेवन है तो ये थ्री हो गया। इस तरीके से कुछ वैल्यूज़ निकल के आ जाती है। कैसे सॉल्व करना है वो अब देख लेंगे, पर उस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो हमें पता होना चाहिए कौन सी ट्रांसलेशनल है कौन सी रोटेशनल है। चलो अब इसकी Kinetic Energy लिखने की कोशिश करते हैं। तो Kinetic Energy अब मैं इसको दो तरीके से लिखूंगा, अबाउट द हिंज वाले फॉर्मेट से लिखते हैं, Kinetic Energy अबाउट हिंज, तो इसको मैं इसको लिख देता हूँ Kinetic Energy हिंज। कैसे लिखा जाएगा हिंज के अबाउट? हिंज के अबाउट मुझे पता है इसका तो कोई वेलोसिटी है नहीं, बस ये इस तरीके से ओमेगा से घूम रही थी, तो यहाँ पे Kinetic Energy का हमारा ये वाला फॉर्मूला काम आएगा। इसको मैं लिख दूंगा is equal to half I omega square. बस ध्यान रहे यहाँ पे जो आई है वो उस एक्सिस के अबाउट होना चाहिए। तो इस रॉड का इस एक्सिस के अबाउट कितना मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा, M L square by three. तो इसकी वैल्यू जाती है मेरे पास half into M L square divided by three times omega, और यही मेरे पास Kinetic Energy आ जाती है कितनी, M L square, sorry omega का भी स्क्वायर होएगा, omega square divided by six. ये आ गई मेरे पास Kinetic Energy अगर मैं हिंज वाला फॉर्मूला, ये वाला फॉर्मूला लगा के लिखता हूँ तो। अब सेम Kinetic Energy मैं लिखूंगा सेंटर ऑफ मास के फॉर्मूले से ना, तो kinetic energy centre of mass वाले फॉर्मूले से लिख रहा हूँ। तो यहाँ से मेरे पास वैल्यू कितनी आती है, half M into V centre of mass का square plus half I centre of mass times omega का स्क्वायर। वैल्यूज रखना शुरू करते हैं, उसकी वैल्यू कितनी आएगी, ये तो सीधे सीधे हाफ एम। अब एक बात बताओ, velocity of centre of mass कितनी है? यहाँ पर हमारे पास velocity of centre of mass clearly दिख रहा है, ये वाली लेंथ है एल बाई टू और ये मेरे पास ओमेगा, तो ये इस तरीके से आ जाएगी मेरे पास वेलोसिटी की वैल्यू हो जाती है omega into L by two, इस तरीके से इसका स्क्वायर होना है, प्लस हमारे पास हाफ। अब आई कौन सा होगा, सेंटर ऑफ मास के अबाउट। यहाँ पर अगर रॉड हमारे इस तरीके से घूमती तो हमारे पास मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना आता, M L square by twelve, है ना, ट्वेल्व। यहाँ पर इसकी वैल्यू हो जाती है M L square divided by twelve times omega का स्क्वायर। यहाँ पर अब देखते हैं इसकी वैल्यू कितनी आती है। यहाँ से मैं M into omega square into L square, देखो दोनों में से कॉमन निकाल सकता हूँ, इसकी वैल्यू आ जाती है M L square omega square को कॉमन निकाल लो, ब्रैकेट में बचता है one into two into two, है ना, one divided by two into two into two, यानी कि one divided by eight plus यहाँ पर ये कितना बच रहा है, ये आ रहा है one by twenty four, one by twenty four. तो इसका आप एलसीएम लोगे तो ये हो जाता है मेरे पास M L square omega square. LCM लेने के लिए इधर थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फोर हो गया तो ये थ्री प्लस वन कितना हो जाता है फोर, तो फिर आ जाता है four divided by twenty four, तो ये कितना हो जाता है वन बाई सिक्स। इसकी वैल्यू हो जाती है M L square omega square divided by six. ध्यान से देखो सेम रिजल्ट आ रहा है, Kinetic Energy एक्चुअली सेम ही होती है, बस देखने का नज़रिया है किस तरीके से आप उसको लिखना चाहते हो, इस तरीके से, करेक्ट। तो इसी पे बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Kinetic Energy हमें लिखना आना चाहिए। अब इसमें क्वेश्चन किस तरीके के बन सकते हैं, मान लो हमारे पास रॉड इनिशियली इस तरीके से थी रेस्ट पे, उसके बाद इसको हमने छोड़ दिया तो थोड़ी देर में ये ऐसे घूमेगी, जिस वक्त ऐसे घूमती है एक यहाँ पर ये पहुँच जाती है। अब इस वक्त इसकी ओमेगा क्या मैं बता सकता हूँ? बिल्कुल बता सकता हूँ। देखो भाई इसका सेंटर ऑफ मास यहाँ से इस लेवल तक आ गया है, है ना, तो M G L by two ये पोटेंशियल एनर्जी ही तो Kinetic Energy बनी होगी। जैसे ही मैं ऐसे इक्वेट करता हूँ, यहाँ मास से मास कट जाता है, एक एल से एक एल कट जाता है, ओमेगा की वैल्यू यहाँ से मेरे पास सीधे सीधे आती है, ये भी देखो आ जाता है इस तरीके से थ्री, ओमेगा की वैल्यू आ जाती है मेरे पास थ्री जी अपॉन एल, यहाँ पर इस तरीके से आ रहा है right, three G upon L का अंडर रूट। या इस तरीके से मतलब हमें पोटेंशियल एनर्जी और Kinetic Energy को बैलेंस करना होता है। तो क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करते हैं। Kinetic Energy का और एक एग्जांपल लेंगे। हमारे पास अब की बार प्योर रोलिंग हो रही है, प्योर रोलिंग, और इस बार हमें वेलोसिटी दे दी है v से, ये प्योर रोलिंग कर रहा है तो लेट से ये इस तरफ जा रहा है वेलोसिटी v से। अब इसकी Kinetic Energy लिख के बताओ, तो Kinetic Energy की वैल्यू कितनी आएगी। दोनों तरीकों से आपको लिखना है, सेंटर ऑफ मास के अबाउट लिखते हैं उस तरीके से भी लिखना है, और इंस्टेंटेनियस एक्सिस ऑफ रोटेशन है ना, इस पर्टिकुलर इंस्टेंट पे हमारे पास ये इंस्टेंटेनियस एक्सिस ऑफ रोटेशन है, हम ऐसा बोल सकते हैं ये इस एक्सिस के अबाउट ऐसे में रोटेट कर रहा है, तो उसके अबाउट भी आप Kinetic Energy लिखो, दो तरीकों से लिखो। साथ में आप इसका रेशियो भी बताना कि ट्रांसलेशनल जो Kinetic Energy है वो टोटल Kinetic Energy का कितने परसेंट है। तो वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। सॉल्व करना शुरू करते हैं। देखो हमारे पास यहाँ पर Kinetic Energy को मैं किस तरीके से लिख सकता हूँ। Kinetic energy will be equal to half M V C M का square plus half I C M times omega का स्क्वायर। हमें वेलोसिटी तो दे दी है वी, हमें ओमेगा की वैल्यू नहीं पता, लेकिन हमें दिया हुआ है प्योर रोलिंग है। तो अगर हमारे पास प्योर रोलिंग है तो v is equal to R omega होता है। यहाँ पर हमारे पास कुछ तो इसका रेडियस है इस तरीके से आर। ऑलराइट, तो अब यहाँ पर हम वैल्यूज़ रखना शुरू करेंगे।
हाफ इंटू मास कितना है इसका, मान लो एम ही है, वेलोसिटी हमें दी हुई है वी का स्क्वायर प्लस हाफ आ जाएगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होएगा, देखो सेंटर ऑफ मास के अबाउट लिख रहे हैं ना, सेंटर ऑफ मास के about moment of inertia M R square by two होता है, ये होता है M R square divided by two. Omega square की वैल्यू कितनी आ जाती है, ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से V square upon R square इस तरीके से। या मैं सब जगह आर गलत ले लेता हूँ, इसको स्मॉल आर ले लेते हैं, ठीक है, ऑलराइट। यहाँ से आप देखोगे आर स्क्वायर से आर स्क्वायर ऐसे कट जाता है और इसकी वैल्यू आ जाती है half M V square plus one by four M V square. अब इसमें कौन सा ट्रांसलेशनल पार्ट है, कौन सा रोटेशनल पार्ट है, ये हमारा रोटेशनल एनर्जी का पार्ट है, ये हमारा ट्रांसलेशनल एनर्जी का पार्ट है। टोटल यहाँ आप देखोगे तो यहाँ पे वैल्यू आ जाती है three by four M V square. ठीक, बहुत सिंपल। हमसे क्या पूछा था, इस three by four M V four का कितने परसेंटेज ट्रांसलेशनल एनर्जी है या कितने परसेंटेज रोटेशनल एनर्जी है। तो हम रोटेशनल के ई रोटेशनल उसकी वैल्यू कितनी है, देखो ये वाला पार्ट रोटेशनल है, ये हमारा टोटल था, तो इसकी वैल्यू हो जाती है वन बाई थ्री, या फिर अगर परसेंटेज में बोला जाए तो वो जाएगा हमारे पास थर्टी थ्री पॉइंट थ्री परसेंट। और अगर हमसे कोई पूछ ले Kinetic Energy का ट्रांसलेशनल पार्ट कितना है, ट्रांसलेशनल वो आ जाता है हमारे पास बचा हुआ कितना, सिक्सटी सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं ना, तो ऑलराइट। अब Kinetic Energy लिखेंगे हम, kinetic energy instantaneous axis of rotation के अबाउट, उसकी जो वैल्यू आ जाती है देखो इस पॉइंट के अबाउट, ये है हमारे पास इंस्टेंटेनियस एक्सिस ऑफ रोटेशन, इसके अबाउट हमारे पास यहाँ पर इस तरीके से कुछ ओमेगा है। ऑलराइट, ये है हमारा instantaneous axis of rotation. Solve करना शुरू करते हैं। यहाँ पर हम सीधे सीधे लिखते हैं, क्या लिखते हैं, this will be equal to half I omega का स्क्वायर, दैट्स इट. क्योंकि इस पॉइंट की खुद की तो कुछ है इस तरह वेलोसिटी है ही नहीं, जीरो है, इसीलिए तो axis instantaneous axis of rotation बना हुआ है। तो यहाँ पर हमारे पास क्या वैल्यू आएगी, हाफ, अब इंटू आई की वैल्यू देखो, I centre of mass plus M R square, centre of mass के अबाउट कितना था, M R square by two plus M R square हो जाएगा यहाँ पे, तो इसको मैं लिख सकता हूँ M R square divided by two plus M R square, parallel axis theorem लगा दिया, इंटू ओमेगा का स्क्वायर। अब ओमेगा की वैल्यू कितनी दी हुई है, वो आ जाती है V square upon R square. ठीक, यहाँ से आप देखोगे सारे के सारे आर स्क्वायर हमारे इस तरीके से कट जाते हैं। हमारे पास इसकी जो वैल्यू आ जाती है, यहाँ पर अंदर है मेरे पास M by two plus M, यानी कि वो हो जाता है कितना, थ्री एम बाई टू, और बाहर ये हाफ लगा हुआ था तो ये हो जाता है three M upon four and साथ में लगा हुआ है V square. Exact same result हमें यहाँ से भी देखने को मिलता है, लेकिन बस इसमें मुझे ये नहीं पता चल पा रहा कि कौन सा वाला रोटेशनल पार्ट है, कौन सा वाला ट्रांसलेशनल पार्ट है। तो इसमें ये एडवांटेज मिल जाता है, मुझे क्लियरली दिख जाता है भाई रोटेशनल पार्ट यहाँ पर थर्टी थ्री परसेंट था, यहाँ पर सिक्सटी सेवन परसेंट था। इस तरीके से हम क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं।
A ring of mass m and radius r rotates about an axis passing through its center and perpendicular to its plane with an angular velocity omega. Its kinetic energy is, oh no, क्या ही सवाल है ये। Kinetic energy की वैल्यू जाती है हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, और हमारे पास रिंग है उसके सेंटर से पास होता हुआ एक्सिस जो उससे परपेंडिकुलर हो प्लेन से, इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है एम आर स्क्वायर, तो ये वैल्यू जाती है half m r square omega square. A will be the correct answer. इस तरीके के सवाल भी पूछे जाते हैं। A solid cylinder of mass 3 kg is rolling on a horizontal surface with velocity 4 meter per second. It collides with a horizontal spring of force constant itna. The maximum compression produced in the spring will be. अब ये हुआ ना अच्छा सवाल। देखो इसमें क्या हो रहा है, हमारे पास इस तरीके से आ, एक स्प्रिंग लगी हुई है यहाँ पे ऐसे, और यहाँ से इस तरीके से एक सिलेंडर है जो रोटेट कर रहा है और इस तरफ आ रहा है, इसकी कुछ वेलोसिटी दी हुई है मुझे v। तो यहाँ पर अब क्या होगा, इसकी कुछ kinetic Energy है, इवेंचुअली ये जाएगा, ऐसे टकराएगा यहाँ पे जाके कहीं पे रेस्ट पे आ जाएगा जहाँ पर ये मैक्सिमम कंप्रेस्ड होगी। कहाँ गई इसकी Kinetic Energy, कौन ले गया? स्प्रिंग में स्टोर हो गई। हाफ के एक्स स्क्वायर के बराबर इक्वेट कर दो इसकी Kinetic Energy, आपको आपका जवाब मिल जाएगा। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है बी। तो देखो यहाँ पे अगर आपने ऐसा कर दिया कि भाई half m v square is equal to half k x square, तो ये है गलत, हम ये नहीं कर सकते। हम क्या करेंगे, यहाँ पे रोलिंग भी हो रही है ना, तो हम लिखेंगे half m v square plus half I omega square is equal to half k x square. अब देखो मुझे वेलोसिटी we दी हुई है ना, तो मैं यूजुअली प्रेफर करता हूँ ये सेंटर ऑफ मास के पॉइंट ऑफ व्यू से जो हम लिखते थे इस तरीके से, वो वाली Kinetic Energy, ठीक है। तो यहाँ पर देखो हमारे पास सीधे सीधे कुछ वैल्यूज आ जाती हैं, हाफ एम वी स्क्वायर तो एज इट इज़ आ जाएगी, प्लस मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना हो जाता है। अब ये देखो इसको बोला गया है क्या है, सॉलिड सिलेंडर। सॉलिड सिलेंडर का होता है m r square by two, तो यहाँ पे वैल्यू हो जाएगी half into m r square divided by two. Omega की वैल्यू कितनी हो जाएगी, क्या यहाँ पे कहीं रोलिंग लिखा है? यस, रोलिंग है तो v is equal to r omega होता है, तो यहाँ से ओमेगा की वैल्यू आ जाती है v बाई आर. यहाँ पे हमारे पास ओमेगा स्क्वायर की जगह मैं लिख दूंगा v square upon r square, ठीक है, will be equal to half into k x square. देखो हाफ सारे मैं तो पहले इस तरीके से काट देता हूँ, अब मेरे पास वैल्यू आ जाती है, देखो आर स्क्वायर से आर स्क्वायर भी ऐसे कट जाएंगे, और हमारे पास वैल्यू आ जाती है एम वी स्क्वायर कॉमन निकलता है, ब्रैकेट में बचता है one plus one by two will be equal to k x square.
सिर्फ वैल्यूज़ रखते ही हमारा आंसर आ जाएगा। वैल्यूज़ रखते हैं, मास की वैल्यू कितनी है 3 किलोग्राम, वेलोसिटी है 4, तो 4 का स्क्वायर हो जाता है मेरे पास इस तरीके से 16 मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पर मेरे पास कितना है three by two, all right three by two हो गया, इज इक्वल टू के की वैल्यू कितनी है 200, तो ये के भी नीचे आ जाएगा मेरे पास इस तरीके से टाटा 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 इस तरीके से 200 यहाँ आ जाएगा, is equal to x square आ जाता है यहाँ पर। अब इसको देखो सीधे सीधे अंडर रूट लेना है, यहाँ पर ये 2 से ये 2 करके इस तरीके से 4 कट जाएगा। एक्स की जो वैल्यू आ जाती है वो मेरे पास होता है, ऊपर है मेरे पास 3 इंटू टू है ना, इसको अंडर रूट करोगे तो 3 इंटू टू बचेगा और डिनोमिनेटर में ये 100 था तो उसका सिर्फ 10 बचेगा, तो इसकी वैल्यू आ जाती है 0.6 मीटर में आंसर आएगा, क्योंकि सारी वैल्यूज़ एसआई यूनिट में रखी गई थी हमारे पास यहाँ पे। And this is the correct answer. बहुत ही अच्छा kinetic Energy का ये सवाल हो गया। ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा, एक छोटा सा पार्ट है, बहुत ही प्यारे से सुंदर से कलरफुल से फिजिक्स के क्रैश कोर्स का, जहाँ पे 43 डेज में हमने पूरी की पूरी फिजिक्स 11th और 12th की कंप्लीटली कवर कर लिया with lots of graphics and almost all previous years questions. साथ में कुछ इंपॉर्टेंट थोड़े कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस को भी रखा है ताकि आपकी अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। तो इस कोर्स के बाद आपको कुछ और देखना नहीं पड़ेगा। साथ में आपको मिलती है कलरफुल पीडीएफ्स ताकि लास्ट मिनट आपको बहुत अच्छे से रिविजन हो जाए। Everything is in the description, link देख लो। हम मिलेंगे फुल कोर्स में।